नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में दसवीं बारहवीं के टॉपर होंगे सम्मानित, मिलेगा तीन लाख लैपटॉप और मोबाइल। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा के टॉपरों को सरकार की ओर से इस बार भी सम्मानित किया जाएगा। जैक परिसर में रिजल्ट जारी करने के दौरान विभागीय सचिव के रवि कुमार ने बताया है कि मैट्रिक व इंटर के पहले टॉपर को तीन लाख रुपए मिलेंगे। इसके अलावा जो दूसरे टॉपर हैं उनको दो लाख और तीसरे टॉपर को एक लाख रुपए की राशि देकर सम्मानित किया जाएगा। इसके साथ ही सभी तीनों टॉपरों को लैपटॉप व मोबाइल फ़ोन दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि जैक अब छात्रों की सफलता के साथ उनके अच्छे विकास को लेकर भी काम करे ताकि यहाँ के छात्र विभिन्न प्रतियोगिताओं में सफलता अर्जित कर सके। उनके अच्छी पढ़ाई के लिए भी जैक सुझाव दे सकता है। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो ने कहा है कि इस बार रिजल्ट अच्छा रहा। उन्होंने सभी छात्र छात्राओं को शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि जैक हमेशा यही चाहता है कि बच्चों के अंदर परीक्षा का डर न हो, वे आगे बढ़े और राज्य का नाम रोशन करें। उन्होंने बताया है कि जैक कर्मियों की तत्परता का परिणाम है कि मूल्यांकन होने के एक माह के अंदर मैट्रिक व इंटर साइंस का रिजल्ट प्रकाशित कर दिया गया है। मैट्रिक के टॉप 10 में तीन आदिवासी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के मैट्रिक का रिजल्ट आ गया है। टॉप 10 की सूची में कुल चौंसठ स्टूडेंट हैं। इनमें 22 जनरल कैटेगरी के, 22 बीसी वन कैटेगरी के, बीसी टू कैटेगरी के 12, अनुसूचित जनजाति के तीन और अनुसूचित जाति कैटेगरी के पाँच स्टूडेंट शामिल हैं। मैट्रिक की चौंसठ टॉपर में भी लड़कों से ज़्यादा लड़कियां हैं। इस लिस्ट में तैंतीस बेटियों ने अपनी जगह बनाई है। बता दें, स्टेट टॉपर श्रेया सनगिरी हैं, जिसने 500 में से 490 अंक हासिल किए हैं। वहीं पूर्वी सिंहभूम के चकुलिया के पुरना पानी आदिवासी हाई स्कूल की स्टूडेंट हैं। वहीं दूसरे टॉप में सौरभ कुमार पॉल चार सौ नवासी बी सी वन कैटेगरी, वहीं तीसरे में दीक्षा भारती चार सौ अठासी बी सी वन कैटेगरी के हैं। पिता शिबू सोरेन के साथ ममेरे भाई के रिसेप्शन में पहुंचे Cm Hemant. झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार की शाम सड़क मार्ग से सरायकेला खरसावां के चांडिल पहुंचे। चांडिल के धातकीडीह गांव पहुंचने पर मुख्यमंत्री को जिला प्रशासन द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। मुख्यमंत्री यहां ननिहाल में आयोजित एक विवाह समारोह में अपने पिता शिबू सोरेन व भाई बसंत सोरेन के साथ भाग लेने पहुंचे थे। उन्होंने नौ दंपति को बधाई दी है। इस अवसर पर स्थानीय लोगों ने भी मुख्यमंत्री का स्वागत किया। इस दौरान मुख्यमंत्री को स्थानीय लोगों ने भी अपनी समस्याओं से संबंधित ज्ञापन भी सौंपा। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन चांडिल प्रखंड के धातकीडीह गांव में मंगलवार की शाम अपने ननिहाल पहुंचे। मामा के लड़के की शादी की रिसेप्शन पार्टी में शरीक हुए। अपने पिता राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन, भाई विधायक बसंत सोरेन समेत परिवार के अन्य सदस्यों ने नौ दंपति को शादी की बधाई दी। Cm Hemant सोरेन ने मामा लखीराम किस्कू के पुत्र धर्म किस्कू व वधू को दाम्पत्य जीवन की शुभकामनाएं देते हुए आशीर्वाद दिया।
झारखंड बोर्ड की दसवीं टॉपर श्रेया ने बताया टॉप करने का राज। झारखंड बोर्ड की ओर से 23 मई को मैट्रिक के रिजल्ट की घोषणा कर दी गई है। दसवीं के रिजल्ट में बेटियों ने बाजी मारी है। बता दें, पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया की रहने वाली श्रेया सनगिरी ने पूरे झारखंड में टॉप किया है। स्टेट टॉपर श्रेया ने बातचीत में कहा है कि झारखंड बोर्ड मैट्रिक के स्टेट टॉपर श्रेया सनगिरी ने अपनी सफलता का श्रेय सबसे पहले अपने माता पिता को दिया। वहीं श्रेया ने इसके पीछे अपनी शिक्षकों के भी मेहनत का जिक्र किया है। श्रेया ने बताया है कि उन्होंने परीक्षा की तैयारी अंतिम समय में नहीं की, बल्कि दसवीं कक्षा की पढ़ाई शुरू होते ही वह मैट्रिक की तैयारियों में लग गई थी। श्रेया के पिता सुनील सनगिरी ट्यूशन पढ़ाते हैं, जबकि मां सुप्रिया सनगिरी हाउसवाइफ है। श्रेया कहती है कि पिता ट्यूशन पढ़ाते हैं और उनसे मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है। उनसे प्रेरणा लेकर श्रेया भी एक आदर्श शिक्षक बनना चाहती है। Ranchi के सभी बैंकों में 2000 के नोट बदलने की प्रक्रिया शुरू। राजधानी Ranchi के सभी बैंकों में 2000 के नोट बदलने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। मंगलवार को पहले दिन राजधानी के सभी बैंकों में लोग 2000 रुपए के नोट बदलने के लिए पहुंचे थे। इसको लेकर Ranchi के सभी बैंकों में खास तैयारी की गई है ताकि ग्राहकों को किसी भी तरह की परेशानी न हो। वहीं भारत के सबसे बड़े बैंक एसबीआई के सभी ब्रांचों में 2000 के नोट बदलने के लिए खास तैयारियां की गई। एसबीआई के टॉप अधिकारियों ने सभी ब्रांचों में तैनात पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि जितने भी ब्रांच हैं वहां पर ग्राहकों के लिए पानी की व्यवस्था, बैठने की व्यवस्था, सीसीटीवी कैमरे लगवाए। बता दें, Ranchi में करीब इकतालीस एसबीआई के ब्रांच हैं। इसको लेकर सभी ब्रांच के पदाधिकारियों को यह दिशा निर्देश दिया गया है। राज्य में पटरी पर लौटने लगी है बिजली आपूर्ति। राज्य में बिजली आपूर्ति सामान्य हो रही है। मंगलवार को लोड शेडिंग में काफ़ी हद तक कमी देखने को मिली। संथाल परगना में भी इसका असर पड़ा। कुछ जिलों में बारिश के कारण बिजली की मांग उनतीस सौ मेगावाट से घटकर करीब पच्चीस सौ मेगावाट तक पहुंच गई। बता दें, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का 45 करोड़ बकाया भी मंगलवार को बिजली वितरण ने चुका दिया है। इसके बाद प्राप्ति पोर्टल के डिफॉल्ट लिस्ट से झारखंड बिजली वितरण निगम हट गया। वहीं राज्य को अतिरिक्त बिजली की आपूर्ति भी शुरू हो गई। मंगलवार को शाम तक अधिकतम 300 मेगावाट की लोड शेडिंग हुई। इसके बाद लोड शेडिंग बंद हो गई। Ranchi में लोड शेडिंग नहीं हुई है। दम तोड़ रही राज्य सरकार की पेट्रोल सब्सिडी योजना। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी पेट्रोल सब्सिडी योजना दम तोड़ रही है। आवंटन के अभाव में मार्च और अप्रैल में आवेदन करने वाले लाभुकों को अब तक सब्सिडी राशि नहीं मिली है। लोगों के बीच इस योजना के बंद होने की चर्चा है। इस वजह से आवेदनों की संख्या भी लगातार घट रही है। बता दें, मार्च में 360 तो अप्रैल में मात्र 315 लोगों ने ही पेट्रोल सब्सिडी के लिए आवेदन किया है। विभागीय अधिकारी योजना के बंद होने की बात से इनकार करते हैं, लेकिन सब्सिडी राशि का भुगतान कब होगा यह बताने को तैयार नहीं है। गौरतलब हो कि जनवरी 2022 में इस योजना की शुरुआत की गई थी। विभाग ने इसका खूब प्रचार प्रसार भी किया था।
राष्ट्रपति तीन दिवसीय दौरे पर आ रही हैं झारखंड। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 24 मई को तीन दिवसीय दौरे पर झारखंड आ रही हैं। रांची के नामकुम प्रखंड के जेयूटी परिसर स्थित ट्रिपल आईटी के द्वितीय दीक्षांत समारोह में वह बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगी। कार्यक्रम को लेकर युद्ध स्तर पर तैयारी चल रही है। इसी क्रम में मंगलवार को सुबह मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, डीजीपी अजय कुमार ने कार्यक्रम स्थल पर तैयारियों का निरीक्षण किया। मुख्य सचिव ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। इस मौके पर ADG Sanjay Anand Latkar, IG Pankaj Kamboj, DIG Anup Birthare, उपायुक्त राहुल, एसएसपी कौशल किशोर, डीडीसी दिनेश कुमार, ग्रामीण एसपी उपस्थित थे। एसएसपी मुख्यालय प्रथम मुमल राजपुरोहित, नामकुम थाना प्रभारी इंस्पेक्टर सुनील कुमार तिवारी समेत अन्य मौजूद थे। वर्तमान राज्य सरकार लूट खसोट की कर रही है राजनीति। भारतीय जनता पार्टी के जिला कार्यालय में मंगलवार को ग्रामीण मंडल एवं नगर मंडल कार्य समिति की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में मुख्य अतिथि के रूप में स्थानीय विधायक सह पूर्व ग्रामीण विकास मंत्री नीलकंठ सिंह मुंडा उपस्थित थे। इस अवसर पर विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा ने बैठक को संबोधित करते हुए कार्य समिति बैठक के विषय में विस्तृत से चर्चा की। उन्होंने कहा कि कार्य समिति बैठक हमारे द्वारा किए गए कार्यों का मूल्यांकन करने का एक तरीका है, जिसमें पिछले दिनों क्या कार्य किया है एवं आने वाले दिनों में क्या करने की आवश्यकता है। इस दौरान उन्होंने आने वाले दिनों में महाजनसंपर्क अभियान के तहत होने वाले विभिन्न कार्यक्रम के संबंध में विस्तृत पूर्वक चर्चा की है। नियोजन नीति पर स्टूडेंट यूनियन ने की विधायक से मुलाकात। Jharkhand state student union Hazaribagh इकाई के सदस्यों ने राज्य स्तरीय जनप्रतिनिधियों से मिलने की मुहिम के तहत मंगलवार की सुबह हजारीबाग के सदर विधायक मनीष जायसवाल से मुलाकात की। यूनियन ने नियोजन नीति को वापस लेते हुए क्षेत्रीय व जनजातीय भाषा आधारित संवैधानिक नियोजन नीति लागू कर यहाँ के सरकारी विभागों में झारखंडी छात्रों को नियुक्त करने की मांग की है। जनसेवकों का हड़ताल पंद्रहवें दिन भी जारी। ग्रेड पे कम किए जाने सहित विभिन्न मांगों को लेकर जनसेवक संघ रामगढ़ का पंद्रहवें दिन भी हड़ताल जारी रहा। कृषि विभाग के दोषपूर्ण रवैया के कारण अन्य कर्मचारी संगठनों का भी इस हड़ताल का नैतिक समर्थन मिल रहा है। इसी क्रम में झारखंड प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ के संगठन सचिव सुनील कश्यप धरना स्थल पहुंचे, सभी का उत्साहवर्धन किया। उन्होंने आश्वस्त किया है कि अगर जल्द ही सरकार अपने जल्दबाजी में लिए गए निर्णय को नहीं बदलती है तो साथियों का पे ग्रेड पूर्व के जैसा नहीं करती है तो सभी संगठन कंधे से कंधा मिलाकर गलत नीति का विरोध करेंगे। कला संस्कृति विभाग का क्रिएटिव समर कैंप गुरुवार से। झारखंड सरकार की सांस्कृतिक कार्य निदेशालय, पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद व युवा कार्य विभाग गुरुवार से क्रिएटिव समर कैंप का आयोजन करने जा रहा है। आड्रे हाउस में आयोजित पंद्रह दिवसीय समर कैंप में बाल नाटक कार्यशाला, शास्त्रीय गायन, कथक नृत्य, भरतनाट्यम, पारंपरिक लोक नृत्य और आर्ट एंड क्राफ्ट की कार्यशाला चलेगी।
यह कार्यशाला पूरी तरह से निःशुल्क है। कार्यशाला में भाग लेने के लिए आवेदन पत्र आड्रे हाउस, झारखंड कला मंदिर, होटवार सांस्कृतिक कार्य निदेशालय और कार्यालय के निदेशालय की वेबसाइट पर प्राप्त किए जा सकते हैं। कार्यशाला के संदर्भ में विस्तृत जानकारी के लिए जीरो छः पाँच एक दो चार जीरो एक नौ एक सात से संपर्क किया जा सकता है। कार्यशाला में रजिस्ट्रेशन कराने की अंतिम तिथि 25 मई की सुबह आठ बजे तक है। जेबीवीएनएल को हो गई पैसे की कमी, 500 करोड़ और 1000 करोड़ राजस्व उगाही का दावा एवं दंभ भरने वाली जेबीवीएनएल को क्या वाकई में पैसे की कमी हो गई है या फिर यह लापरवाही है, यह सवाल अब उठने लगा है। बता दें, राज्य में गर्मी चरम पर है, ऊपर से राष्ट्रपति का दौरा भी 24 मई से शुरू हो रहा है। इसको देखते हुए बिजली अफसरों के हाथ पांव फूलने लगे हैं। आनन फानन में आधुनिक पावर को मंगलवार को शेष बचे 25 करोड़ रुपए जमा करवाया गया ताकि गर्मी के कारण बढ़ी बिजली की मांग को पूरी की जा सके। पैसा जमा कराने के बाद सेंट्रल पावर एक्सचेंज के प्राप्ति पोर्टल से डिफॉल्टर के रूप में जेबीवीएनएल का नाम हट गया और रात आठ बजे से सेंट्रल सेक्टर से बिजली मिलनी शुरू हो गई। इससे जेबीवीएनएल ने राहत की सांस ली है। सिविल सेवा परीक्षा में झारखंड के होनहारों ने लहराया परचम। संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा 2022 में झारखंड के होनहारों ने अपना परचम लहराया है। इस परीक्षा में झारखंड के कई अभ्यर्थियों ने अच्छे रैंक के साथ सफलता प्राप्त की है। इसमें सफलता प्राप्त करने वालों में कई सामान्य परिवार के हैं। आयोग ने मंगलवार को इस परीक्षा का परिणाम जारी किया है। बता दें, जमशेदपुर के बारीडीह के रहने वाले मनीष भारद्वाज को इस परीक्षा में एक सौ चौदहवां रैंक हासिल किया है। वहीं बेंगलुरु से इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में बीटेक करने वाले मनीष ने इससे पहले बीपीएससी सहित कई प्रतियोगिता परीक्षाओं में सफलता प्राप्त की थी। ये वर्तमान में बेगूसराय में भूमि सुधार उपसमाहर्ता के पद पर कार्यरत हैं। इन्होंने इस पद पर कार्य करते हुए सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी की है। राष्ट्रपति के झारखंड आगमन को लेकर कारकेड का किया गया रिहर्सल। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के झारखंड दौरे को लेकर पुलिस प्रशासन की ओर से कड़ी सुरक्षा के बीच कारकेड का रिहर्सल किया गया। तय रूट पर पुलिस पदाधिकारियों और जवानों ने कारकेड का रिहर्सल किया। इस दौरान प्रमुख सड़कों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम देखे गए। बता दें, 24 मई को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन दिवसीय दौरे पर झारखंड आ रही हैं। राष्ट्रपति के आगमन को लेकर मंगलवार को रांची एयरपोर्ट से लेकर राजभवन, राजभवन से लेकर अल्बर्ट एक्का चौक तक कारकेड का रिहर्सल किया गया। इस दौरान विभिन्न सड़कों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम देखे गए। धन्यवाद।